Good morning student. Welcome again in our math class. In our previous class we solved exercise 15.1 and today we are going to solve exercise 15.2. So let's start. सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं hundred centimetre equal one metre. Hundred centimetre से क्या बनता है? वन मीटर बन सकता है या फिर अदर वे में हम इसको बोलें तो वन मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं। और फिर वन थाउज़ेंड मीटर से क्या बनता है? वन मीटर, वन किलोमीटर बनता है। One thousand metre equal one kilometre, या फिर ऐसे बोल सकते हैं one kilometre has one thousand metre and one thousand gram equal one kilogram. मतलब वन थाउज़ेंड ग्राम से वन किलोग्राम बनता है, या फिर ऐसे बोल सकते हैं one kilogram has one thousand gram and one thousand millilitre equal one litre, या फिर ऐसे भी बोल सकते हैं one one litre equal one thousand millilitre. ये है इसकी यूनिट। देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट सोल्व करते हैं। How many metres are there in three and one half kilometre. Three and half kilometre में कितने मीटर होते हैं, क्वेश्चन पूछ रहा है। तो आपको इसकी यूनिट पता है कि वन किलोमीटर में वन थाउजेंड मीटर होते हैं। सबसे पहले आपके पास फ्रैक्शन में जो दिया गया है उसको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन बना लीजिए। तो देखिए आपके पास फ्रैक्शन है थ्री एंड वन हाफ, इसको हम लोग इम्प्रॉपर बनाएंगे तो डिनोमिनेटर को आप होल नंबर से मल्टीप्लाई कर लीजिए, थ्री टू जा सिक्स और वन न्यूमरेटर उसमें ऐड कर दीजिए, तो six plus one seven, seven by two आपका इम्प्रॉपर फ्रैक्शन हो गया, seven by two improper fraction हो गया। यूनिट आपको पता है कि वन थाउजेंड है तो इसको आ, मीटर को किलोमीटर में कन्वर्ट करने के लिए आपको वन थाउजेंड से इसको मल्टीप्लाई करना होगा। तो यहाँ पे इंटू वन थाउजेंड डाल दिया और अब हम लोग इसको मतलब इस साइड फ्रैक्शन और इस साइड भी आपको फ्रैक्शन बनाना है, तो जहाँ पे डिनोमिनेटर कुछ नहीं होता फ्रैक्शन में आपके पास, तो वहाँ पे आप डिनोमिनेटर क्या मान लोगे, वन मान लोगे। अब हम लोग क्या कर लेंगे, इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे वन थाउजेंड है और यहाँ पे टू है, मतलब टू को वन थाउजेंड से हम डिवाइड करते हैं तो आंसर आता है आपका, क्वेश्चन आता है फाइव हंड्रेड। तो यहाँ देखो मैंने टू से कट किया, वन टाइम टू वन जा टू, और टू से वन थाउजेंड को डिवाइड किया तो आ गया आपके पास फाइव हंड्रेड। अब क्या कर लेंगे, five hundred into seven, five hundred into seven करेंगे तो सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, थर्टी फाइव रख दिया और टू जीरो जो है वो भी आप उठा के आगे क्वेश्चन में रख दीजिए। इस प्रकार आपके पास थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड मीटर हो गया ये। थ्री एंड हाफ़ किलोमीटर में थ्री थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड मीटर होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़ चलते हैं। Question number two, convert six thousand five hundred gram into kilogram. Question बोल रहा है convert six thousand five hundred gram into kilogram. यहाँ आपको ग्राम को किलोग्राम में कन्वर्ट करना है। तो ग्राम को किलोग्राम में कन्वर्ट करने के लिए आपको वन थाउज़ेंड से उसकी यूनिट से आपको डिवाइड करना होगा। तो यहाँ पे six thousand five hundred divide by one thousand, तो टू ज़ीरो से टू ज़ीरो कट गए। अब आप देख लीजिए टेन में है वन डिजिट ज़ीरो, ज़ीरो का वन ज़ीरो है, तो आप राइट हैंड साइड से वन डिजिट स्किप करके पॉइंट डाल देंगे। यहाँ पे वन ज़ीरो है, इजी वे से ये आपका डिवाइड हो जाएगा यहाँ पे। तो यहाँ पे हमने डाला पॉइंट और इस प्रकार आपके पास जो आंसर आया वो सिक्स पॉइंट फाइव किलोग्राम हो गया। अदर वैसे यदि हम लोग इसको सोल्व करते हैं या जैसे जीरो से जीरो काटा वो नहीं काटते हैं तो हम लोग इसमें देखते हैं वन थाउजेंड में थ्री जीरो है, तो आपको राइट हैंड साइड से थ्री डिजिट स्किप करके आपको पॉइंट रखना है। तो वन टू थ्री, यहाँ पे थ्री डिजिट स्किप किया तो यहाँ पे हमने डाल दिया पॉइंट और पीछे रख दिया सिक्स। इस प्रकार आपके पास six point five zero zero kilogram हो गया। Next question number three, convert two thousand two hundred fifty millilitre into litre. Millilitre को लीटर में कन्वर्ट करने के लिए आपको वन थाउजेंड से डिवाइड करना पड़ेगा, क्योंकि इसकी यूनिट जो है वो वन थाउजेंड है, वन लीटर में वन थाउजेंड मिलीलीटर होते हैं। Two thousand two hundred fifty divide by one thousand, इसको भी हम लोग, आपको पता है इसमें वन थाउजेंड में थ्री थ्री जीरो है, तो आपको ऊपर से थ्री डिजिट स्किप करके आपको क्या करना है, पॉइंट रख देना है। तो one two three three digit skip किया, यहाँ पे डाला पॉइंट और फिर रख दिया टू जो पीछे है। तो इस प्रकार आपके पास ये लीटर में कन्वर्ट हो गया है two point two five zero litre. Question number four, express eighteen thousand millilitre into litre. इसमें भी आपको मिलीलीटर को लीटर में कन्वर्ट करना है तो आपको डिवाइड करना होगा वन थाउजेंड से। Eighteen thousand divide by one thousand equal, आपको पता है कि इसमें थ्री डिजिट थ्री जीरो है तो ऊपर से आप स्किप कर दीजिए three digit, one two three. तो यहाँ पे अपने पास पॉइंट आएगा, यहाँ पे पॉइंट आएगा तो आपको पता है कि पॉइंट से आगे यदि आपके पास जीरो ही रहते हैं तो उस ज़ीरो की कोई वैल्यू नहीं रहती है। तो यहाँ पे चाहे ये आप ऐसे भी लिख सकते हो इसको eighteen point zero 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 litre, या फिर डेसिमल के आगे ज़ीरो की कोई, अकेले ज़ीरो की कोई वैल्यू नहीं होती है तो हम लोग इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे एटीन लीटर भी रख सकते हैं और eighteen point zero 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 litre भी हम लोग राइट कर सकते हैं यहाँ पे। Question number five, Express seventy five thousand gram in kilogram. Seventy five thousand gram को किलोग्राम में कन्वर्ट करना है तो वही आपको इसमें वन थाउजेंड से डिवाइड करना पड़ेगा। Seventy five thousand divide by one thousand equal, आपको पता है इसमें थ्री जीरो है तो ऊपर से भी आपको थ्री डिजिट स्किप करनी होंगी। Seventy five point zero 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 kilogram. इसमें भी आपको पता है यहाँ पे डेसिमल से आगे ज़ीरो ज़ीरो ही आ रहा है तो वो हम लोग स्किप कर देंगे तो आपके पास टोटल रह जाएगा seventy five kilogram. Next question number six, how many millilitre are there in two and half litre? Two and half litre में कितने मिलीलीटर होते हैं? तो यहाँ देखो, यहाँ पे टू एंड हाफ है, इसको हम लोग एक बार फ्रैक्शन में लिख लेते हैं। टू एंड हाफ फ्रैक्शन में ऐसे ही लिखा जाता है। तो यहाँ पे आपके पास आ गया फ्रैक्शन। अब इस फ्रैक्शन को इम्प्रॉपर, मिक्स फ्रैक्शन को आप इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लीजिए। टू टू जा four, four plus one five, five by two आपका इम्प्रॉपर फ्रैक्शन हो गया और इंटू वन थाउजेंड कर दीजिए। और जहाँ पे डिनोमिनेटर कुछ नहीं होता वहाँ पे डिनोमिनेटर हम वन मानते हैं। वन थाउजेंड को टू से डिवाइड करते हैं तो फाइव हंड्रेड आ गया और फाइव हंड्रेड इंटू फाइव, तो फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई किया, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और टू जीरो है वो टू, टू जीरो उठा के हमने क्वेश्चन में रख दिए। इस प्रकार आपके पास जो मिलीलीटर बने हैं वो है two thousand five hundred millilitre. Next question, next question number seven, how many gram are there in one and half kilogram? Question बोल रहा है कितने ग्राम होते हैं वन एंड हाफ किलोग्राम में, कितने ग्राम होते हैं, मतलब किलोग्राम को ग्राम में कन्वर्ट करना है और कितने किलोग्राम को वन एंड ए हाफ, तो वन एंड हाफ है उसको एक बार फ्रैक्शन में लिखते हैं तो वन एंड हाफ हो गया, मिक्स फ्रैक्शन में आ गया वन एंड हाफ। तो इसको हम लोग क्या कर लेंगे, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन बना लेंगे। टू वन जा two plus one three, three by two हो गया, इंटू वन थाउजेंड से इंटू करेंगे और डिनोमिनेटर आपके पास रख लेंगे वन। हम लोग यहाँ पे टू से डिवाइड किया वन थाउजेंड को फाइव हंड्रेड आ गया और फाइव हंड्रेड को थ्री से मल्टीप्लाई किया तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन, टू जीरो है उनको उठा के आप क्वेश्चन में रख दीजिए। इस प्रकार आपके पास जो ग्राम आया है वो one thousand five hundred gram हो गया। Next question eight nine and eight nine ten and eleven हम लोग अपनी नेक्स्ट क्लास में सॉल्व करेंगे और तब तक बच्चों बाय।